मेरा नाम कृति है। मैं अपने पिता के पैर पकड़कर रो रही थी। उनसे कह रही थी कि बाबा, मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। मेरे साथ ऐसा मत करो, जो आप करने जा रहे हो वो बहुत बड़ा पाप है। क्योंकि मैं समझ गई थी कि मेरे बाबा मुझे जिस जगह लेकर आए हैं वो जगह मेरे लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मैं उनके पैर पकड़ रही थी, कभी हाथ जोड़ रही थी, मगर उन्होंने मेरी एक न सुनी। न जाने कि वो मुझे इस नर्क में छोड़कर जाने वाले थे। क्या उन्हें अपनी बेटी से इतनी नफरत थी? माना कि कुछ लोगों के लिए बेटियां बोझ होती हैं, मैं भी अपने पिता के लिए बोझ थी, मगर मेरे बाबा मेरे साथ कुछ ऐसा भी कर सकते हैं, मुझे तो इसकी उम्मीद ही नहीं थी। क्योंकि मैं जिस जगह पर थी वहाँ के बारे में मेरे बाबा ने मुझे कुछ नहीं बताया था, वरना मैं कभी उनके साथ ना आती। क्योंकि जब मैं यहाँ पर आई थी तो मेरे बाबा ने कहा था कि मैं तुम्हें अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ लेकर जा रहा हूँ, अच्छे से तैयार हो जाओ। मगर मैंने तो बचपन से लेकर अब तक अपने बाबा के कोई रिश्तेदार नहीं देखे थे, लेकिन फिर भी मैं अपने बाबा पर भरोसा करके यहाँ तक आ गई थी। मुझे यहाँ पर एक औरत दिखाई दी थी जो मेरे बाबा के साथ काफ़ी देर तक बातें करती रही थी। पहले वो मुझे कमरे के अंदर ले गई थी और वहाँ जाकर उसने मुझसे कहा था कि तुम आराम से बैठो, तुम्हारे बाबा अभी आ रहे हैं। वो मुझे वहाँ बिठाकर ख़ुद वहाँ से चली गई थी। मैं कमरे के अंदर बैठ गई और चारों तरफ नज़र उठा उठाकर देख रही थी और जानने की कोशिश कर रही थी कि आखिर ये किसका घर है। इसी कमरे के अंदर एक और कमरा बना हुआ था। जब अचानक उस कमरे के अंदर से एक लड़की भागती हुई निकली। वो बुरी तरह से रो रही थी, उसकी हालत बहुत ख़राब थी और फिर वो रोती हुई दूसरे दरवाजे से वहाँ से चली गई थी। मगर उसके पीछे पीछे जब वो मर्द अपनी शर्ट के बटन लगाता हुआ और मुस्कुराता हुआ आया तो उसे देखकर मैं समझ गई थी कि ये कौन सी जगह है और ये लड़की रोती हुई इस कमरे से क्यों निकली थी। फिर मैंने भी वहाँ से भागने की कोशिश की, मगर मैं नाकाम रही, क्योंकि दरवाजे के बाहर ही वो औरत और मेरे बाबा आपस में खड़े हुए बातें कर रहे थे। मैं झट से अपने बाबा के गले लग गई और उनसे रोते हुए कहने लगी कि बाबा, मुझे यहाँ पर नहीं रुकना, हमें यहाँ से चलना चाहिए। जब उस औरत ने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगी कि अब तुम्हारा काम हो गया, यहाँ से चले जाओ। मेरे बाबा ने इस औरत की तरफ देखकर कहा, मगर मेरे पैसे? तो उस औरत ने एक आदमी को आवाज़ लगाई जो एक बैग लेकर आया और वो बैग उस औरत ने मेरे बाबा के हाथ में थमा दिया और बाबा वहाँ से जाने लगे। मैंने बाबा से कहा, बाबा मैं भी तो आपके साथ जाऊंगी, मगर उन्होंने मेरी एक न सुनी। मैं उनके पैरों में गिर गई और रोने लगी। उनसे कहने लगी कि मुझे यहाँ पर मत छोड़ो, मगर उन्होंने कहा कि तेरी असल जगह यहीं पर ही है। वैसे भी जवान होने के बाद लड़कियों की शादी कर दी जाती है, मगर मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं तेरी शादी करूं।
उसने इस औरत की तरफ देखकर कहा कि इसे यहाँ से ले जाओ। वो औरत मेरा हाथ पकड़कर झटके से मुझे अंदर की तरफ लेकर जा रही थी। जब उसने मुझे दरवाजे के अंदर किया और दरवाजे को बाहर से बंद कर दिया, मैं फूट फूट कर रो रही थी, दरवाजे को धड़-धड़ बजा रही थी, कह रही थी कि दरवाज़ा खोलो बाबा, मुझे यहाँ से निकालो, मुझे आपके साथ जाना है, प्लीज़ मेरे साथ ऐसा मत करो। मगर मेरी चीख वहीं पर दबकर रह गई थी। लेकिन बाहर जब वो दोनों आपस में बातें कर रहे थे तो उनकी आवाज़ें मुझे दरवाजे के पार से साफ आ रही थी। उस औरत ने बाबा से कहा था कि तेरी बेटी तो बहुत खूबसूरत है, मगर याद रखना दोबारा अपनी बेटी को यहाँ से ले जाने की बात मत करना, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपनी बेटियों को मजबूरी में यहाँ बेचकर चले जाते हैं और फिर आकर अपना रोना रोने लगते हैं कि अपने पैसे वापस ले लो, हमें हमारी बेटी वापस कर दो। मगर यहाँ ऐसा नहीं होता, जो एक बार यहाँ पर आ जाता है वो दोबारा यहाँ से वापस नहीं जाता, क्योंकि यहाँ पर वापसी का कोई रास्ता नहीं है। मेरे बाबा ने उस औरत से कहा कि नहीं, मैं इसे कभी लेने नहीं आऊँगा, मेरा इससे कोई वास्ता नहीं है। बेटियां तो इसी जगह के लिए बनी होती हैं और मेरी बेटी भी इसी जगह के काबिल है, इसलिए मैं इसको यहीं छोड़कर जा रहा हूँ। वो औरत कहने लगी तो फिर ठीक है, तुम जाओ यहाँ से, जब तक तुम यहाँ रहोगे ये लड़की रोती धोती रहेगी और खूबसूरत लड़कियाँ जब रोती हैं तो अपनी हालत अक्सर ख़राब कर लेती हैं, हम नहीं चाहते कि हमारा माल ख़राब हो जाए। बाबा ये कहकर वहाँ से चले गए थे और मैं ना जाने कब तक अपनी किस्मत को वहाँ पर बैठकर रोती रही थी। मैं सोच रही थी क्या ऐसे भी पिता होते हैं जो अपनी बेटियों को कोठे पर बेच जाते हैं। मेरे पिता ने आखिर मुझे किस लिए बेचा? क्यों उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया? क्या उन्होंने मुझे पैसों के बदले यहाँ पर बेचा था? चलिए मैं आपको अपनी कहानी डिटेल से बताती हूँ। 21 साल पहले मेरे बाबा की शादी मेरी माँ के साथ हुई थी। मेरी माँ बहुत खूबसूरत थी। मेरे बाबा एक आम से इंसान थे जो किसी खूबसूरत लड़की से शादी करना चाहते थे और जब मेरी दादी ने मेरी माँ को अपने इकलौते बेटे के लिए पसंद किया तो मेरे बाबा की खुशी के ठिकाने नहीं थे, क्योंकि उन्हें उनकी पसंद की लड़की मिल गई थी। मगर बाबा की ख्वाहिश यहीं ख़त्म नहीं हो सकती थी, क्योंकि बाबा चाहते थे कि शादी के बाद जल्द ही उनकी पत्नी गर्भवती हो जाए ताकि उनको एक प्यारा सा बेटा दे सके। मेरी दादी की भी यही ख्वाहिश थी और दादी ने ही मेरे बाबा के दिमाग में ये बात डाली थी कि तेरी पत्नी बहुत खूबसूरत है, बचपन से लेकर अब तक तू अकेला रहा है, ना तेरा कोई भाई है और ना ही कोई बहन है। बेटियों से तो कोई फ़ायदा नहीं होता, माँ बाप की सारी जमा पूंजी समेटकर अपनी ससुराल को ले जाती हैं, जबकि बेटे तो तेरी तरह होनहार होते हैं। जिस तरह तूने अपने पिता के मरने के बाद उनके काम को संभाला, मेरा और अपना ख्याल रखा, इस तरह तेरा बेटा भी बड़ा होकर तेरा और तेरी पत्नी का बहुत ख्याल रखेगा। तू अपनी पत्नी को बोल देना कि तुझे पहला बच्चा बेटा ही चाहिए, तू जितने बेटों का पिता बनेगा उतनी ही तेरी ज़िंदगी बुढ़ापे में आसानी से गुजरेगी, क्योंकि बुढ़ापे का सहारा तो बेटे ही बनते हैं, बेटियां नहीं।
मेरी दादी की बात मेरे बाबा के दिमाग में बहुत अच्छे से बैठ गई थी और उन्होंने शादी के कुछ महीनों बाद ही मेरी माँ से कहना शुरू कर दिया था कि वो जल्द से जल्द गर्भवती हो जाए और उन्हें बेटा पैदा करके दे। मगर माँ बाबा की बात सुनकर बड़ी हैरान होती थी। मेरी माँ पढ़ी लिखी थी, इसलिए वो बेटे और बेटियों में किसी तरह का कोई फ़र्क नहीं करती थी, बल्कि उन्हें तो बेटियों से प्यार था। वो चाहती थी कि पहली औलाद उनकी बेटी ही हो और उनकी ख्वाहिश पूरी हो गई थी। मेरी माँ मेरे जन्म पर बहुत खुश थी। वो बार बार मुझे अपने सीने से लगाती, मुझे ढेर सारा प्यार करती और बाबा से बार बार मेरी ख्वाहिश पूरी करने के लिए पैसे लिया करती थी। उनको अच्छा लगता था कि उनकी बेटी नए नए खिलौने से खेले नए नए कपड़े पहने। मगर जिस दिन से मैंने जन्म लिया था, मेरे बाबा ने मुझे गोद में भी नहीं उठाया था। यहाँ तक कि उन्होंने तो मेरी शक्ल भी ठीक से नहीं देखी थी। दादी भी माँ से नफरत करने लगी थी कि तूने बेटा पैदा नहीं किया। माँ दादी के सारे जुल्मों सितम खामोशी से बर्दाश्त करती थी। मेरी दादी बहुत चालाक औरत थी और कुछ इसी तरह की बातें उन्होंने मेरे बाबा के दिमाग में बिठा दी थी ताकि बाबा मेरी माँ को हमेशा बेटा पैदा करने के लिए फोर्स करते रहें और उन पर अत्याचार करते रहें। माँ बाबा की हरकतों से बहुत तंग आ जाती थी। वो कभी कभी कह दिया करती थी कि मैं तुम्हें बेटा पैदा करके कहाँ से दूँ, मेरे हाथ में कुछ नहीं है, जैसा भगवान चाहेगा वैसा ही होगा। लेकिन मेरे जन्म के पूरे तीन साल होने को आ गए थे, मेरी माँ अभी तक गर्भवती नहीं हो रही थी। बाबा ने माँ का काफ़ी सारे डॉक्टर से भी इलाज कराया था। डॉक्टर ने बताया था कि मेरी माँ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल ठीक है, ठीक समय आने पर वो गर्भवती हो जाएंगी, मगर वो गर्भवती नहीं हो पा रही थी। इस बात से मेरे बाबा और दादी बहुत परेशान थी। वो लोग दिन रात मेरी माँ को उठते बैठते ताने दिया करते थे। एक दिन माँ ने बाबा से कह दिया था कि तुम चाहो तो मुझे छोड़ सकते हो और दूसरी शादी भी कर सकते हो, मैं अपनी बेटी का खुद ख्याल रख सकती हूँ, उसकी परवरिश भी खुद कर सकती हूँ। मगर बाबा माँ को नहीं छोड़ सकते थे क्योंकि वो जानते थे कि माँ से ज़्यादा खूबसूरत औरत उन्हें कहीं नहीं मिल सकती। मेरे बाबा देखने में ज़्यादा अच्छे नहीं थे, माँ अच्छे परिवार की थी, अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। मेरी माँ की माँ मतलब मेरी नानी मेरी माँ की शादी से दो महीने पहले ही इस दुनिया को छोड़कर चली गई थी, मगर उनके पिता थे जिन्होंने उनकी शादी बड़े शौक से की थी और उनकी शादी में किसी तरह की कोई कमी नहीं रखी थी। मगर वो नहीं जानते थे कि शादी के बाद उनकी बेटी को किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। मेरी माँ की शादी के दो साल बाद मेरे नाना जी भी इस दुनिया को छोड़कर चले गए थे। अब मेरी माँ पूरी तरह से अकेली रह गई थी, लेकिन फिर भी वो अकेले रहकर भी इतना कॉन्फिडेंस रखती थी कि अपनी बेटी को अकेले पाल सकती थी।
बाबा इस बात से डर जाते थे कि कहीं माँ उनको छोड़कर न चली जाए। दादी बाबा को भरोसा दिलाती थी कि मैं इसके जैसी ही खूबसूरत लड़की से तेरी दोबारा से शादी करवा दूंगी, मगर बाबा को लगता था कि शायद इसके जैसी खूबसूरत लड़की मुझे कभी मिल ही नहीं सकती, इसीलिए उन्होंने मेरी माँ को नहीं छोड़ा। काफ़ी वक्त इसी तरह से गुजर गया। मेरी उम्र छः साल की हो गई थी। मैं अपनी माँ से बहुत प्यार करती थी। मेरी माँ ने मेरा हर तरह से ख्याल रखा था। बाबा तो मुझे ज़्यादा मुंह लगाते ही नहीं थे और ना ही दादी मुझे पसंद करती थी। दादी अब बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगी थी। एक दिन ऐसा हुआ कि दादी इस दुनिया को छोड़कर चली गईं। घर के माहौल में थोड़ा बदलाव आया था। माँ अभी तक गर्भवती नहीं हुई थी। बाबा ने सोच लिया था कि अब वो किसी का बेटा अडॉप्ट कर लेंगे, मगर ऐसा नहीं हो सका था। इससे पहले ही मेरी माँ प्रेग्नेंट हो गई थी और बाबा बहुत खुश थे। इधर माँ की मौत का गम भी उनके दिल से निकल गया था, क्योंकि पूरे छह साल बाद उनकी पत्नी दोबारा से माँ बन गई थी। बाबा को उम्मीद जाग गई थी कि अब उनके घर में बेटा आ जाएगा और जब माँ ने बच्चे को जन्म दिया तो बाबा की खुशी के ठिकाने नहीं थे, क्योंकि मेरी माँ ने बेटे को ही जन्म दिया था। बाबा ने अपने बेटे को फ़ौरन ही गोद में ले लिया था, उसे ढेर सारा प्यार किया था। उसके लिए उन्होंने नए नए तरह के खिलौने ख़रीदे थे, ढेर सारे कपड़े ख़रीदे थे। घर में उसके लिए हर तरह के आराम की फैसिलिटी मौजूद कर दी गई थी। ऐसा नहीं था कि मेरी माँ अपने बेटे के जन्म पर खुश नहीं थी, वो बहुत खुश थी। आखिरकार वो उनके ही शरीर का एक हिस्सा था। मगर माँ अगर बाबा से नाराज़ थी तो वो इस बात पर थी कि उन्होंने बेटी के जन्म पर तो इतनी खुशियाँ नहीं मनाई थी जितने कि वो बेटे के जन्म पर मना रहे थे। बाबा ने बेटा और बेटी में बहुत फ़र्क करना शुरू कर दिया था। मैं भी बड़ी हो रही थी, मेरा भाई भी धीरे धीरे बड़ा हो रहा था। बाबा मुझे उसके साथ खेलने नहीं देते थे। वो उससे मना कर दिया करते थे कि अपनी बहन के पास मत जाया करो, और उन्होंने माँ को भी सख्ती से मना किया हुआ था कि इस मनहूस का परछावा मेरे बेटे पर नहीं पड़ना चाहिए। एक बार मेरा भाई मेरी गोद में था जब बाबा घर में मौजूद नहीं थे। वो बहुत प्यारा था, मुझे उस पर बहुत प्यार आता था, इसलिए मैंने माँ से ज़िद करके उसे अपनी गोद में ले लिया था। मैं उसे अपने साथ घर से बाहर लेकर जा रही थी जब अचानक मेरा पैर मुड़ गया। मैं ज़मीन पर गिर गई और मेरा भाई भी ज़मीन पर गिर गया था। वो छोटा बच्चा था, इसलिए ज़्यादा चीख चीख कर रो रहा था। मैं थोड़ी बड़ी और होशियार हो गई थी, इसलिए मैंने खुद को संभाल लिया था। मेरे घुटनों पर चोट लगी थी जबकि मेरा भाई गिरने से डर गया था। इस दौरान बाबा घर में आ गए। उन्होंने जब देखा कि मेरी गोद में से भाई गिर गया तो उन्होंने मुझे डांटने के साथ साथ मेरी माँ को भी डांट लगाई थी। मेरे मुंह पर भी एक थप्पड़ मारा था कि तेरी हिम्मत कैसे हुई, तूने इसको गोद में लिया।
बाबा भाई को लेकर डॉक्टर के चले गए, मगर उसे तो कुछ हुआ ही नहीं था। मैं बहुत रो रही थी, माँ मुझे चुप करवा रही थी। उस दिन मेरी माँ रोते हुए बाबा से कह रही थी कि तुम मेरी बेटी को प्यार नहीं करते, तुम्हें सिर्फ बेटा ही दिखाई देता है। आखिर ये भी तो तुम्हारी ही बेटी है, इसे मैं कहीं और से तो नहीं लाई। बाबा कहते, मगर मुझे बेटी नहीं चाहिए थी, अगर ये भी बेटा होती तो मैं इसे बहुत प्यार करता। माँ ने कहा कि तुम बेटे की मोहब्बत में अंधे हो गए हो, तुम्हें नहीं पता कि बेटों से ज़्यादा माँ बाप की फ़िक्र बेटियाँ करती हैं, और हमारी बेटी तो है भी कितनी प्यारी और मासूम। तुम देखो इसकी तरफ, तुमने कभी इसके सर पर हाथ नहीं रखा, प्यार मोहब्बत से कभी इसको गले नहीं लगाया, इस पर कभी प्यार की नज़र भी नहीं डाली। ये भी तुम्हारी ही औलाद है, तुम्हारा ही खून है। बाबा ने गुस्से में माँ से कहा कि मैं इसको अपनी औलाद नहीं मानता, मेरी सिर्फ एक ही औलाद है, वो है मेरा बेटा। ये बेटी तेरी है, मेरी नहीं। बाबा की इस बात पर माँ बहुत रोई थी। उन्होंने मुझे गले से लगाया था और कहा था कि तू कभी ये मत सोचना कि तेरा बाबा तुझे प्यार नहीं करता, तो माँ भी नहीं करती होगी। मैं तुझसे बहुत प्यार करती हूँ, जब तक जिंदा हूँ हमेशा तेरा ख्याल रखती रहूँगी। माँ ने हम दोनों भाई बहन की परवरिश बहुत अच्छी की थी। वो हम दोनों को एक जैसे संस्कार देना चाहती थी, मगर मेरा भाई बाबा के लाड प्यार से बहुत बिगड़ गया था। बचपन से ही उसकी ख्वाहिशें बढ़ती जा रही थी। वो बाबा से जो कहता बाबा उसे लाकर दे दिया करते थे, चाहे वो चीज़ बाबा के बजट से भी ऊपर हो। वो उससे बहुत प्यार करते थे। उसके आगे तो उन्हें अपनी पत्नी भी दिखाई नहीं देती थी। जिस दिन से मेरे भाई का जन्म हुआ था उसी दिन से बाबा ने माँ की तरफ पलटकर देखना भी गवारा नहीं समझा था। बस बाबा चाहते थे कि इन दोनों पर माँ का साया बना रहे। वो माँ को किसी तरह का हक नहीं देते थे। सारा लाड प्यार, सारा ध्यान, सारी फिक्र, सारी मोहब्बत, सब कुछ उनके बेटे के लिए ही थी। हम दोनों माँ बेटी तो उनके घर में होते हुए भी ना के बराबर थे। माँ को अगर किसी चीज़ की ज़रूरत होती और वो बाबा से कहती कि उन्हें ये सामान चाहिए तो बाबा उन्हें लाकर नहीं देते थे। कहते कि बेटे की ख्वाहिशें पूरी करने में उनके पास से पैसे ख़त्म हो गए। मैं चाहती थी कि वो मेरा एडमिशन स्कूल में करवा दें, मगर बचपन से लेकर अब तक बाबा ने कभी मुझ पर ध्यान ही नहीं दिया था, तो फिर वो अपनी कमाई से मेरा स्कूल में एडमिशन कैसे करवा सकते थे। हमारा कोई रिश्तेदार था या नहीं था ये तो मैं नहीं जानती थी, मगर इतना ज़रूर जानती थी कि जिस दिन से मेरे भाई ने इस घर में जन्म लिया था बाबा ने सारे रिश्ते नाते भी ख़त्म कर दिए थे। वो किसी से मेलजोल नहीं रखते थे, बस अपने बेटे के साथ ही लगे रहते थे और इसी सब के कारण मैं शिक्षा हासिल न कर सकी। मेरी माँ की ये तमन्ना भी अधूरी रह गई थी जब मेरा भाई तेरह साल का हो गया और मैं उन्नीस साल की हो गई। तब माँ ने बाबा से कहा था कि हमारी बेटी जवान हो गई, अब हमें उसकी शादी के बारे में सोचना चाहिए। मैं जानती हूँ कि अभी उसकी उम्र कम है, मगर क्या करूँ, तुमने उसको स्कूल में भी पढ़ने नहीं दिया। उस बेचारी का कभी कोई शौक पूरा नहीं हुआ। तुम तो उससे बात तक नहीं करते, कम से कम वो बेचारी ससुराल में चली जाए, वहाँ जाकर तो सुख देख ले, यहाँ तो वो कोई सुख न देख सकी।
इस बात पर बाबा को गुस्सा आया और उन्होंने कहा, क्या तुम्हारी बेटी को यहाँ खाने पीने को नहीं मिलता, पहनने के लिए कपड़े नहीं मिलते, या फिर वो इस घर में रहती नहीं है? कान खोलकर मेरी बात सुन लो, मेरे पास उसको देने के लिए कुछ नहीं है। तुम्हें अगर अपनी बेटी की शादी करनी है तो अपनी जिम्मेदारी पर करना, मैं नहीं करूँगा। माँ कहने लगी, आखिर तुम उसके साथ इतना भेदभाव क्यों करते हो? कभी अपने बेटे को भी समझाया करो कि तेरह साल का हो गया है, मगर अभी तक उसे अकल ही नहीं आई है। तुमने उसको अभी भी छोटा सा मासूम बच्चा बनाया हुआ है। इतनी उम्र में मेरी कीर्ति बहुत समझदार थी और अब तो वो और भी ज़्यादा समझदार हो गई है। बेचारी ने हालात के साथ समझौता करना सीख लिया है, क्योंकि उसको बचपन से ही पिता का प्यार नहीं मिल सका। मैं तुमसे कभी कुछ नहीं मांगूंगी, बस मेरी बेटी की अच्छे घर में शादी करवा दो, उसके बाद जैसा तुम कहोगे मैं वैसा ही करूंगी। वैसे भी तुम्हें अपनी बेटी पसंद नहीं है, शादी होने के बाद वो अपने ससुराल चली जाएगी और हमेशा वहाँ रहेगी। बाबा कहने लगे कि मैंने कहा ना, मेरे पास जो जमा पूंजी है वो सिर्फ मेरे बेटे के लिए है, और वैसे भी अपने बेटे की ख्वाहिशें पूरी करते करते मेरे पास कभी कुछ जमा हुआ ही नहीं। तुझे अपनी बेटी की शादी करनी है तो तू अपना जेवर बेच दे। माँ कहने लगी कि जेवर कहाँ से बेचूं, घर के हालात इतने ख़राब हो गए थे कि एक एक करके तुमने मेरा सारा जेवर बेच दिया। ले देकर मेरे पास एक सोने का हार ही बचा हुआ था, तुमने वो भी पिछले साल बेचकर उसको एक मोबाइल मंगवा कर दे दिया था। इतनी कम उम्र में तुमने उसको बिगाड़ने के लिए उसके हाथ में मोबाइल भी दे दिया, जबकि इसकी उम्र के बच्चे तो स्कूल में पढ़ाई कर रहे होते हैं। बाबा ने कहा कि तू हमेशा मेरे बेटे की खुशियों पर नज़र क्यों रखती है? तुम दोनों माँ बेटी को बस मेरा बेटा ही खलता रहता है। माँ कुछ गलत नहीं कह रही थी, क्योंकि बाबा ने उसे सच में बहुत बिगाड़ दिया था। कम उम्र में ही उसने गलत गलत लड़कों के साथ दोस्ती कर ली थी। सारा दिन वो आवारा गर्दी करता रहता था। कम उम्र में ही बाबा ने उसके हाथ में मोबाइल देकर उसको बिगाड़ने की शुरुआत कर दी थी और बाबा ने उसे कोई छोटा मोटा मोबाइल नहीं दिलवाया था, बल्कि एक्सपेंसिव बड़े ब्रांड का मोबाइल दिलवाया था, जिससे उसके दोस्तों में उसकी बहुत वाह हो रही थी। एक साल और इसी तरह से गुजर गया था, लेकिन मेरे भाई की हरकतें दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। इस दौरान मेरी माँ बीमार रहने लगी थी। उन्हें इलाज की सख्त ज़रूरत थी, क्योंकि उन्हें पैरालाइज की बीमारी हो गई थी। मगर बाबा को तो भाई के अलावा कुछ दिखाई ही नहीं देता था। वो माँ की तरफ देखते भी नहीं थे। माँ ने उनसे कहा भी था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरा इलाज बड़े डॉक्टर से करवाओ, मगर बाबा तो माँ को छोटे मोटे डॉक्टर से ही दवाई लाकर दे दिया करते थे, जिससे माँ को फ़र्क तो हो जाता था, मगर उनकी बीमारी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। मैं माँ का बहुत ख्याल रखती थी और मन ही मन सोचती रहती थी कि काश मैं अगर किसी काबिल होती तो अपनी माँ का इलाज खुद करवाती।
मेरी माँ की तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी थी और फिर एक दिन ऐसा हुआ कि जब वो रात को सोई तो सुबह जाग ही न सकी, क्योंकि माँ सुबह सवेरे ही अपनी आंखें खोल दिया करती थी। लेकिन उस दिन जब उनकी आंख नहीं खुली और मैंने उनको जगाने की कोशिश की तो मेरे चिल्ला चिल्ला के रोने पर बाबा और मेरा भाई दीपक कमरे में आ गए थे। माँ के ना उठने पर बाबा उन्हें डॉक्टर के पास लेकर गए तो डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया था। अपनी माँ की मौत का सदमा मैं बर्दाश्त न कर सकी थी। मैं चिल्ला चिल्ला कर रो रही थी। आखिर मेरी अपनी वही तो थी। मुझे तो मेरा भाई भी पसंद नहीं करता था, मुझसे दूर दूर रहता था, मुझे घर की नौकरानी समझता था। लेकिन अब माँ के मर जाने के बाद तो मेरी ज़िंदगी में और ज़्यादा बुरे दिन आ गए थे। मैं सारा सारा दिन और सारी सारी रात अपनी माँ को याद करके रोती रहती थी। अब मुझे ऐसा लगता था जैसे मैं पूरी तरह से अनाथ हो गई हूँ, क्योंकि इस घर में मुझसे कोई बोलने वाला भी नहीं था। एक मेरी माँ ही थी जो जैसे तैसे मेरे कपड़े बना दिया करती थी। माँ के मरने के बाद मैं उनके ही कपड़े पहनती थी। बाबा घर में सारा राशन डलवा दिया करते थे। मैं बीमार भी होती तो वो मुझे डॉक्टर से दवाई दिलवा कर नहीं लाते थे। मैं खुद ही ठीक हो जाती थी। मैंने कभी उनसे किसी बात का शिकवा नहीं किया था। आखिर करते भी कैसे, वो मुझे अपनी बेटी ही नहीं मानते थे। अब तो मैं पहले से भी ज़्यादा दुखी और परेशान रहने लगी थी। घर के सारे काम करते करते मैं थक जाती थी, क्योंकि माँ के होते हुए मैंने कभी कोई काम नहीं किया था। उन्होंने मुझे कभी कोई काम करने ही नहीं दिया था। बाबा अपने और दीपक के लिए अच्छे अच्छे पकवान बनवाया करते थे, जबकि मुझे बासी खाना खाने को बोलते थे। रोज़ मैं अपने भाई के कमरे की सफाई लगाया करती थी, उसके कपड़े धोया करती थी, उसको वक्त पर खाना देती थी। अपनी हालत को मुझे सुधारने का समय ही नहीं मिलता था। लोग कहते थे कि तुम बिल्कुल अपनी माँ की तरह सुंदर हो। बाबा घर में किसी को आने नहीं देते थे। मैंने बाबा से कहा था कि बाबा प्लीज़ मुझे सिलाई करने दो, मुझे भी पैसों की ज़रूरत होती है। मेरे साथ की सारी लड़कियां अपने सारे शौक़ पूरे करती हैं। बाबा कहने लगे कि तुझे अपने शौक़ पूरे करके क्या करना है, वो सब तो अपने घर वालों के लिए भाग्यशाली साबित हुई हैं, लेकिन जिस दिन से तूने जन्म लिया है उसी दिन से हमारे घर के हालात ख़राब होते चले गए। मेरे बेटे को देख, मुझे इससे पूरी उम्मीद है, ये बुढ़ापे में बड़ा होकर मेरा सहारा बनेगा। लेकिन तू क्या करेगी, तुझे तो एक न एक दिन विदा भी करना है, मगर मैं तेरी शादी इतनी जल्दी नहीं करूँगा। आखिर तू भी इस घर से चली गई तो हम दोनों पिता और बेटे का ख्याल कौन रखेगा। मैंने बाबा से उनके पैरों में गिरकर कहा था कि बाबा मैं तुम्हारा और दीपक का हमेशा ही ख्याल रखूंगी, घर के सारे काम भी किया करूंगी, बस मुझे सिलाई करने दो। बाबा कहने लगे कि तुझे सिलाई किसने सिखा दी? मैंने कहा बाबा आप नहीं जानते, माँ से सिलाई आती थी, माँ मुझे सिलाई के बारे में बताती रहती थी, इसलिए मैंने वो सब कुछ अपने दिमाग में बैठा लिया। बाबा ने न जाने क्या सोचा, लेकिन फिर उन्होंने मना कर दिया।
कि मैं तुझे सिलाई नहीं करने दूंगा, बल्कि तू घर के अलावा कोई काम नहीं करेगी। मैं उनकी बातों पर रोती हुई अपने कमरे में आ गई थी। वक्त अपनी रफ्तार से चलता जा रहा था। अब मैं इक्कीस साल की और मेरा भाई पंद्रह साल का हो गया था। वो सेहत में बहुत अच्छा था, देखने का भी बहुत अच्छा था, इसलिए कोई उसे देखकर कहता ही नहीं था कि वो पंद्रह साल का है, बल्कि वो अपनी उम्र से ज़्यादा बड़ा लगने लगा था। अब उसने बाबा से कहा था कि उसे महंगी वाली बाइक चाहिए जिसकी कीमत लगभग सात लाख रुपए थी। उसकी बात पर बाबा ने उससे कहा था कि बेटा, अभी कुछ महीने पहले ही तो मैंने तुझे स्कूटी लेकर दी थी, अभी तेरी उम्र इतनी नहीं है कि तू महंगी बाइक चला सके। मगर वो बाबा से नाराज़ हो गया और कहने लगा, अगर आपने मेरा कहना नहीं माना तो मैं आपसे बात नहीं करूँगा या फिर इस घर को छोड़कर चला जाऊँगा। ये बात सुनकर बाबा डर गए थे। बाबा कहने लगे कि नहीं नहीं बेटा, तू तो मेरी आंखों का तारा है, मेरे दिल का सुकून है, आखिर मेरी सारी खुशियां तुझसे ही तो जुड़ी हुई हैं। तू मुझे छोड़कर चला गया तो मैं कैसे रहूँगा। वो बहुत बेचैन हो गए थे। हालांकि इससे पहले भी वो काफ़ी सारी ऐसी डिमांड्स कर चुका था जिनकी वजह से बाबा को काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा था, लेकिन फिर भी बाबा ने उसकी डिमांड पूरी कर दी थी। इंसान की ज़िंदगी में ख्वाहिश ही एक ऐसी चीज़ होती है जो कभी पूरी नहीं हो सकती। दीपक बाबा से जो भी डिमांड करता था बाबा उसे पूरी कर दिया करते थे। उसे लगता था कि उसके मुंह से निकली डिमांड तो चुटकियों में पूरी हो जाती है, इसलिए वो बार बार बाबा से डिमांड करता रहता था। लेकिन अब बाबा की तो उम्र होने लगी थी, अब उनके अंदर बीमारियां जन्म लेने लगी थी। उनकी भी तबीयत ख़राब रहती थी। मैं उनकी बहुत सेवा करती थी, जबकि दीपक को तो इतनी भी फुर्सत नहीं होती थी कि वो अपनी यारी दोस्ती से निकलकर बाबा के हालचाल भी पूछ सके, मगर फिर भी वो बाबा को बहुत प्यारा था। अब उसने बाबा को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने एक हफ्ते के अंदर अंदर उसे बाइक के सात लाख रुपए का अरेंजमेंट नहीं करके दिया तो वो इस घर को छोड़कर चला जाएगा। इस बात से बाबा बहुत डर गए थे। बाबा ने उसे तसल्ली दी थी कि वो सात लाख रुपए का अरेंजमेंट कर लेंगे, मगर बाबा के लिए ऐसा करना बहुत मुश्किल था। आखिर वो तीस हज़ार रुपये महीना ही तो कमाया करते थे, ऐसे में अपने बेटे को इतनी कीमती बाइक कैसे दिला सकते थे। इससे पहले कई बार वो मोटर बाइक की और महंगी महंगी साइकिल की, महंगे महंगे मोबाइल्स की और महंगी महंगी वॉचेस की और कहीं ना कहीं घूमने जाने की ज़िद करता रहा था। बाबा उसके कहने पर कभी उसे बीस हज़ार रुपये दे देते तो कभी अपने पूरे महीने की सैलरी उसके हवाले कर दिया करते थे। कहते थे कि उसकी उम्र है अभी ये सब करने की, इस उम्र में वो अपने शौक़ पूरे नहीं करेगा तो कब करेगा। इस दौरान उन्हें घर में बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता था, मगर दीपक बाबा को कभी-कभी बहुत बदतमीज़ी से बोल जाता था। मैंने देखा था कि बाबा अगर उसकी किसी भी डिमांड पूरी करने के लिए अगर कोई एक्सक्यूज़ करते तो वो बाबा से कहता था क्या हमेशा जासूसों की तरह मुझसे जासूसी भरे सवाल करते रहते हो? मेरे पिता हो, सिर्फ पिता ही बनकर रहो, मेरे दोस्त बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाबा उसकी ऐसी बातें सुनकर खामोश हो जाते थे। मैं जानती थी कि उनका दिल टूट गया है, मगर क्या कर सकते हैं, उन्हें भी तो अपने बेटे पर बहुत भरोसा था ना। दीपक के दिए हुए एक हफ्ते का टाइम पूरा होने वाला था। मुझे नहीं पता था कि बाबा ने पैसों का अरेंजमेंट किया या नहीं, मगर उस दिन मैं घर के काम कर रही थी जब बाबा घबराते हुए घर के अंदर आए और मुझसे कहने लगे कि जल्दी से तैयार हो जा। बाबा की बात सुनकर मैं चौंक गई थी। मैंने कहा, बाबा क्या हुआ? तो बाबा कहने लगे कि तेरे पास जो अच्छे से कपड़े हैं वो पहन ले। मैंने कहा कि बाबा मेरे पास तो कोई भी अच्छे कपड़े नहीं हैं। उन्होंने कहा कि तेरे पास सारे कपड़ों में से जो भी सबसे अच्छे कपड़े हैं उनको पहनकर अच्छे से तैयार हो जा, मैं तुझे किसी रिश्तेदार के यहाँ लेकर जाना चाहता हूँ। मैं खुश हो गई बाबा की बात सुनकर। मैं बाबा के साथ साथ यहाँ तक आ गई और अब यहाँ आने के बाद मैं अपनी किस्मत को बैठी रो रही थी, क्योंकि बाबा ने मुझे इस कोठे पर इस औरत के हवाले कर दिया था और मेरे बदले वो नोटों से भरा हुआ बैग वहाँ से ले जा चुके थे। अब मुझे समझ आई थी कि बाबा ने मेरे भाई को बाइक दिलानी थी, इसलिए वो मुझे यहाँ पर बेचकर चले गए। रात का समय हुआ तो मुझे कस्टमर की बिस्तर की रौनक बना दिया गया था। मुझे तैयार करके बिस्तर पर बिठा दिया गया था। मैं बुरी तरह से रो रही थी। इस बाई के पैरों में गिरकर इससे रिक्वेस्ट कर रही थी कि वो मुझे जाने दे, मगर वो मुझे बार बार यही कह रही थी कि तू यहाँ से वापस नहीं जा सकती, क्योंकि यहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं है। ये बात मैं तेरे पिता को भी समझा चुकी हूँ, यहाँ से तू मरकर ही वापस जा सकती है। मैं चारों तरफ से फंस चुकी थी, मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था, इसलिए मुझे वही करना था जो ये लोग मुझसे करवाना चाहते थे। जब पहली रात मुझे कस्टमर के हवाले कर दिया गया तो मेरी चीखें आसमान को छू रही थी, मुझे कोई बचाने वाला नहीं था। उस रात मुझे मेरी माँ बहुत याद आई थी। अगर वो जिंदा होती तो शायद वो मेरे साथ ऐसा कुछ ना होने देती। मेरी इज्जत ख़राब हो चुकी थी और अब मैं इस धंधे में उतर आई थी, मगर मैं यहाँ पर नहीं रहना चाहती थी। कई दिन इसी तरह से गुजर गए थे। मैं यहाँ से भागने का कोई रास्ता ढूंढ रही थी, लेकिन मुझे यहाँ से जाने का कोई रास्ता नहीं मिला था। मेरी हालत इतनी ख़राब हो चुकी थी कि मुझे अपने आप से घिन महसूस होने लगी थी, क्योंकि हर रात मैं किसी न किसी एक मर्द के बिस्तर की रौनक बनती थी। एक दिन मैंने देखा कि यहाँ पर एक औरत आती है, क्योंकि यहाँ पर मौजूद लड़कियों को यहाँ से बाहर निकलने नहीं दिया जाता, इसलिए उनकी ज़रूरत का सारा सामान उन्हें यहीं इस कोठे पर मौजूद करवा दिया जाता है। इस औरत से मैंने जैसे तैसे दोस्ती कर ली थी और फिर एक दिन मैंने इसके आगे हाथ जोड़ दिए और उससे कहा कि मेरी मदद करो, मुझे किसी भी तरह इस नर्क से निकाल दो।
मैं यहाँ पर अपनी मर्जी से नहीं आई, मुझे यहाँ मेरा पिता बेच कर गया है। वो कहने लगी कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती, क्योंकि यहाँ पर ना जाने कितनी ऐसी लड़कियाँ हैं जो मुझे अपनी मजबूरी बताती रहती हैं कि हमें यहाँ से निकाल दो। आखिर मैं तुम लड़कियों को यहाँ से भगाकर अपनी रोज़ी रोटी पर लात मारना नहीं चाहती, और बाई को अगर पता चल गया तो बाई मुझे भी जान से मार देगी। मैंने कहा, मैं तुम पर किसी तरह का कोई इल्ज़ाम नहीं आने दूंगी। देखो, अगर तुमने मुझे यहाँ से निकाला तो मैं तुम्हें पैसे दूंगी। मेरी बात सुनकर वो चौंक गई थी। उसने कहा, पैसे? तुम्हारे पास पैसे कहाँ से आए? मैंने कहा, क्यों, मैं अपना शरीर बेचने का धंधा कर रही हूँ, मेरे पास पैसे नहीं हो सकते क्या? वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, मगर तुम्हारी कमाई के सारे पैसे तो बाई रख लेती है, तुम्हें क्या मिलता होगा? मैंने कहा कि तुम उसकी परवाह मत करो, तुम बस आम खाओ, गुठली न गिनो, तुम्हें तुम्हारे पैसे मिल जाएंगे। मैंने उसे पूरे बीस हज़ार रुपये देने का वादा किया था, मगर कहा था कि तुम्हें मुझे यहाँ से निकालने में मेरी मदद करनी होगी, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानती थी कि आज तक कोई भी लड़की उसे इतनी रकम नहीं दे सकी थी। वो एक मामूली सी औरत थी, इस बाई के यहाँ नौकरी करती थी। इस कोठे में जितनी भी लड़कियाँ थीं उन सभी की ज़रूरत के सामान की लिस्ट बनाकर वो बाहर से उनका सारा सामान लाकर उनको दिया करती थी। उसका यही काम होता था, लेकिन अब उसे इतने पैसे मिल रहे थे तो उसकी नीयत ख़राब होने लगी थी। उसका मन बदलने लगा था और वो मेरा काम करने के लिए तैयार होती नज़र आ रही थी। वो मुझे यहाँ से बाहर निकालकर अपनी नौकरी तो नहीं गंवाना चाहती थी, मगर उसने मुझे एक प्लान बताया था। उसने कहा था कि मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ लाकर दूंगी जिससे तुम यहाँ से निकल सकती हो, और तुम उस चीज़ से जिस पर भी वार करोगी वो तुम्हारे लिए खुद रास्ता छोड़ देगा। मैं चौंक गई थी कि ना जाने वो मुझे ऐसी कौन सी चीज़ लाकर देने वाली थी। अब मुझे जैसे तैसे बीस हज़ार रुपये का बंदोबस्त करना था। इस कोठे पर हर शनिवार की रात एक बहुत बड़ा ज्वेलर आता था, जिसको मैं बहुत पसंद आ गई थी, इसलिए हर शनिवार की रात वो मेरे साथ गुजारना पसंद करता था। वही मेरा ये काम कर सकता था। जब वो आया तो मैंने उससे कहा कि देखो साहब, हर शनिवार की रात तुम मेरे साथ गुजारते हो, मगर अब मेरा तुमसे मन भर गया है। तुम बाई को मेरे पैसे तो देते ही हो, मगर मुझे अलग से भी तुमसे कुछ पैसे चाहिए। अगर आज तुमने मुझे वो पैसे नहीं दिए तो अगले रविवार से मैं खुद बाई से मना कर दूंगी कि जो कस्टमर मुझे तुमसे ज़्यादा पैसे देगा मैं उसके साथ रात गुजारूंगी, क्योंकि मैं यहाँ रहते रहते यहाँ के उसूल और तौर तरीके बहुत अच्छे से समझ गई थी। वो कस्टमर मेरे ऊपर हंसने लगा और कहने लगा कि तुझे कितने पैसों की ज़रूरत है। मैंने उसे बीस हज़ार रुपये बताए तो वो और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा, कहने लगा, हर हफ्ते एक रात गुजारने के मैं पूरे पचास हज़ार रुपये देता हूँ, क्योंकि तू मुझे पसंद आ गई है, मेरा तुझ पर दिल आ गया है। बीस हज़ार रुपये मेरे लिए कोई बड़ी रकम नहीं है। उसने उसी समय अपनी जेब से बीस हज़ार रुपये निकाल कर मुझे दे दिए थे और फिर वो रात भी जैसे तैसे गुजर गई थी।
अगले दिन जब वो औरत सामान लेकर आई तो मैंने उसे खामोशी से पैसे दे दिए थे। उसने मुझे एक ऐसी चीज़ दी जिसे देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। मैं इस चीज़ को जानती नहीं थी कि ये क्या चीज़ है। वो कोई छोटी सी बोतल थी, स्प्रे की बोतल। मैंने उससे कहा कि ये क्या चीज़ है, तो उसने मुझे बताया कि ये मिर्ची स्प्रे है। ये स्प्रे ज़्यादातर लड़कियां अपने पास ही रखती हैं अपनी प्रोटेक्शन के लिए, ताकि वो ख़ुद को ऐसे लोगों से बचा सकें जो उनकी इज्जत पर वार करते हैं। उसने मुझे कहा कि तू यहाँ से भाग जाना, जो भी तेरे रास्ते में आए उसके चेहरे पर ये स्प्रे छिड़क देना, उसकी इतनी तेज़ मिर्ची लगेगी कि वो अपनी आंखें खोलकर तुझे पलटकर देख भी नहीं सकेगा। उसने मुझे आइडिया तो बहुत अच्छा दिया था। मैंने उसको उसकी कीमत दे दी थी और फिर मैंने ऐसा ही किया। जब मैं वहाँ से निकलने लगी तो जो जो मेरे सामने आया मैंने उस पर यह मिर्ची स्प्रे कर दिया था और वो लोग अपनी आंखों में मिर्ची लगने से तड़पने लगे थे। मैं वहाँ से बड़ी मुश्किल से भागकर आई थी क्योंकि इस स्प्रे की वजह से ये सब पॉसिबल हो पाया था। मैं भागकर अपने घर आ गई थी। मुझे बाबा पर बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि अब मैं बाबा से अपना बदला लेना चाहती थी। मेरे अंदर बदले की आग भड़क रही थी। मैं पूरे चार महीने बाद घर वापस आई थी। जब मैंने देखा कि घर में मुझे कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। मैं जब कमरे में गई तो ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी कि बाबा तो बहुत बीमार थे, बिस्तर पर लेटे हुए थे और वो बहुत कमज़ोर हो गए थे। उन्हें देखकर मैं पहचान नहीं सकी थी कि ये मेरे बाबा ही हैं, क्योंकि हालत कमज़ोर होने की वजह से उनका चेहरा और शरीर पूरी तरह से बदल गया था। जब बाबा ने दरवाजे की तरफ देखा तो वो उठने की कोशिश करने लगे, मगर वो उठ न सके और दोबारा से बिस्तर पर गिर गए। बाबा की ऐसी हालत देखकर मैं धीमे धीमे कदमों से चलती हुई उनके करीब गई और उनका बिस्तर पकड़कर ही ज़मीन में बैठ गई थी। मैंने कहा, बाबा ये सब कैसे हो गया? और मैं रोने लगी थी क्योंकि उनकी ऐसी हालत देखकर मुझे उन पर बहुत तरस आया था। मेरे दिल में उनके लिए जितना भी गुस्सा था वो सब ख़त्म हो चुका था। इससे पहले मैं कुछ कहती, बाबा मेरे आगे हाथ जोड़ने लगे। उन्होंने कहा कि मुझे माफ़ कर दे बिटिया, मैं तेरा बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ। देख तेरे साथ मैंने जो कुछ भी किया उसकी सज़ा मुझे मिल गई। मुझे बड़ी बीमारी ने घेर लिया, दो बार मुझे हार्ट अटैक भी आ गया। मुझे लगता था कि मेरा बेटा मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा, मगर सब कुछ मेरी गलत फहमी थी। तेरे जाने के बाद ये घर पूरी तरह से वीरान हो गया। जिस दिन मैं तुझे बेच कर आया था उस दिन मैं वहाँ से पैसे लेकर लौट रहा था। जब घर आया तो देखा कि घर में चारों तरफ भीड़ लगी हुई थी। मैं हैरान रह गया। मैं जब घर के अंदर घुसा तो ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि मेरा बेटा बड़ी बुरी कंडीशन में ज़मीन पर पड़ा हुआ था। पुलिस वाले भी मौजूद थे और एम्बुलेंस भी खड़ी हुई थी। वो लोग मेरे बेटे को ले जाने आए थे, मगर मेरे घर आने का इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने मुझे बताया कि आपका बेटा इस दुनिया से जा चुका है। ये खबर सुनकर मैंने अपना दिल पकड़ लिया था। पुलिस वालों ने बताया कि हमारे शहर में एक फेयर लगने जा रही थी जिसमें बहुत कीमती कीमती सामान बिकना था। दीपक और उसके दोस्तों ने मिलकर उस फेयर में चोरी करने का प्लान बनाया था।
लेकिन वो ये नहीं जानता था कि वो सामान बहुत कीमती था, इसलिए वहाँ पर पुलिस का पहरा भी ज़्यादा था। वो नकाबपोश चोर बनकर वहाँ पर चोरी करने के लिए चले गए। वो वहाँ से चोरी करके भाग रहे थे। ढेर सारी पुलिस उनके पीछे लग गई। जब वो लोग वहाँ से भागते भागते मेन रोड पर आए तो उसी रास्ते से एक बड़ा सा ट्रक गुजर रहा था। जब दीपक और उसके दो दोस्त इस ट्रक के नीचे आ गए और ट्रक से कुचलकर उन तीनों की मौके पर ही मौत हो गई। उन दोनों लड़कों की लाश उनके माता पिता के हवाले कर दी गई थी, जबकि मेरा उनसे कोई कांटेक्ट नहीं हो सका था। इसलिए वो दीपक की लाश लेकर यहीं आ गए और मेरे आने का इंतज़ार करने लगे। ये सब सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी कि मेरा बेटा किस कदर बिगड़ गया था। मैं तो उसके लिए पैसों का इंतज़ाम करने गया था। बचपन से लेकर अब तक मैंने उसकी हर ख्वाहिश पूरी की थी। उसे ऐसा लगता था जैसे मैं उसे बाइक नहीं दिला पाऊंगा, इसलिए उसके दोस्तों ने मिलकर ये प्लान बनाया। बस मैं ये सदमा बर्दाश्त न कर सका और उसी दिन से इस बिस्तर पर पड़ा हुआ हूँ। मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ बेटा, ऊपर वाले ने मुझे मेरे किए की सज़ा दे दी। मैंने अपने बेटे को बहुत प्यार दिया, मगर वो तो गलत संगत में पड़ चुका था। एक तू थी जो सीधी सादी भोली भाली लड़की थी, फिर भी मैं तुझे उस नर्क में छोड़ आया था जहां तुझे नहीं होना चाहिए था। ये कहकर बाबा फूट फूट कर रो रहे थे और कह रहे थे कि पिछले चार महीनों से मैं बिस्तर पर पड़ा हुआ हूँ। भगवान से हर दिन यही प्रार्थना करता हूँ कि मेरी मौत आ जाए, क्योंकि एक मौत ही है जो मुझे सुकून दे सकती है, वरना मुझे सुकून नहीं आता। आखिरकार मैंने अपनी पत्नी के साथ भी गलत किया था, अपनी बेटी के साथ भी गलत किया। जिस बेटे को मैं अपना सहारा मानता था वो भी मुझे इस दुनिया से छोड़कर चला गया और अब मैं अकेला रह गया हूँ। बाबा की हालत बहुत बुरी हो चुकी थी, मगर मैंने उन्हें तसल्ली दी थी और उन्हें माफ़ कर दिया था, क्योंकि मेरा दिल बहुत नरम था। आखिर वो मेरे पिता थे, मैं उनकी तरफ से पत्थर दिल कैसे बन सकती थी। मेरे साथ जो हुआ उसे मैंने भूलने की कोशिश की और बाबा की सेवा में किसी तरह की कोई कमी नहीं की। मैं बाबा का बहुत ख्याल रखती थी। बाबा मुझे देख देख कर दिन रात रोते रहते थे और यही कहते थे कि सच में बेटियां बेटा बनकर दिखा देती हैं, मगर कुछ बेटे बेटा बनकर भी नहीं दिखा सकते। उस दिन से ही उन्हें ये बात रियलाइज़ हो गई थी कि ज़रूरी नहीं कि बेटे ही माँ बाप का सहारा बने, कुछ बेटियां भी माँ बाप का बुढ़ापे में सहारा बन जाती हैं। मेरी इस कहानी को काफ़ी समय हो गया। मेरे बाबा अभी भी ज़िंदा हैं और मैं उनकी अभी भी सेवा कर रही हूँ। उनकी सेवा करने की खातिर मैंने आज तक शादी नहीं की। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी अपने बाबा के हवाले कर दी। जब तक बाबा की ज़िंदगी है तब तक मैं उनकी सेवा करती रहूँगी। मेरी ये कहानी स्पेशली बेटियों को बोझ समझने वाले लोगों के लिए है। बेटियां अपने माँ बाप के लिए लाडली नहीं होती, मगर उनके माँ बाप उनके लिए बहुत प्यारे होते हैं। तभी तो वो अपने साथ किए गए हर जुल्म सितम को बर्दाश्त करके अपने माँ बाप की मोहब्बत पाने की आस में अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहती हैं। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले।